सो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। तो एक नवंबर को करवा चौथ का व्रत महिलाएं रखेंगी। ये व्रत सुहागिन महिलाओं के लिए बेहद इंपॉर्टेंट होता है और बड़े ही धूमधाम से, बड़े ही चाव चाहत से महिलाएं इसका व्रत रखती हैं। तो आइए जानते हैं कि बुधवार को जो करवा चौथ का व्रत रखा जाएगा, इसके लिए शुभ मुहूर्त क्या है, पूजा विधि क्या है, कौन कौन सी सामग्री लगेगी और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि चांद कब निकलेगा, क्योंकि चांद निकलने के बाद ही आप चांद को अर्घ देंगी, उनका पूजा करेंगी, उसके बाद ही व्रत का पारण करेंगी। तो बने रहिएगा आप हमारे साथ, जानेंगे पूरा अपडेट। तो चलिए शुरू करते हैं। दरअसल आपको बता दें, कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को करवा चौथ का व्रत रखा जाएगा और इस दिन सुहागिन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु के लिए व्रत करती हैं। करवा चौथ के दिन शादीशुदा महिलाएं सोलह श्रृंगार करके सजती हैं, संवरती हैं। दरअसल एक नवंबर को बुधवार के दिन ये व्रत रखा जाएगा और सुहागिन महिलाओं के लिए करवा चौथ का व्रत बेहद खास होता है। महिलाएं रंग बिरंगी साड़ी खरीदती हैं। हालांकि आपको सफेद और काली साड़ी नहीं पहननी है, गुलाबी या लाल साड़ी आप जरूर पहनिएगा। रात में चंद्रमा की पूजा करती हैं, पति के हाथों से जल ग्रहण करके व्रत का पारण करती हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं शुभ मुहूर्त जिसमें करवा चौथ में आपको पूजा करनी है। एक नवंबर को चंद्र दर्शन के बाद रात नौ बज के दस मिनट पर यह समाप्त हो जाएगा, यानी ये करवा चौथ का तिथि समाप्त होगी। हालांकि आपको जो पूजा करनी है उसका शुभ समय एक नवंबर को शाम छह बजे से लेकर शाम को सात बजे तक रहेगा, यानी कि आपको सिर्फ एक घंटे का कुछ समय मिल रहा है जब आप पूजा करेंगी। इस वजह से अपनी सारी तैयारी पहले से करे रहिए। और आपको बता दें, एक नवंबर को चांद निकलने का समय लगभग साढ़े आठ बजे के आसपास है, यानी आपको चांद निकलने का थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा और आपको अपना व्रत जारी रखना पड़ेगा। करवा चौथ का महत्व बहुत है, क्योंकि व्रत सुहागिन महिलाओं के जीवन में बहुत महत्व रखता है। यह व्रत शादीशुदा महिलाओं के दाम्पत्य जीवन में खुशियां भरता है। इस दिन सास अपनी बहू को सरगी देती है, जिसे सुबह सूर्योदय से पहले खाया जाता है। करवा चौथ में व्रत में सरगी का बहुत महत्व है, इसके बिना करवा चौथ का व्रत पूरा ही नहीं होता। फिलहाल आप किस शहर में रहती हैं कमेंट करिएगा और आपके शहर में चांद कब निकलेगा इसको आप यहाँ पे देख सकती हैं। अगर आप उत्तर प्रदेश में रहते हैं तो लखनऊ हुआ, कानपुर हुआ, प्रयागराज, बनारस हुआ, तो इन सभी जगहों पर आठ सवा आठ बजे तक आपको चांद देखने को मिल जाएगा। हालांकि अगर आप बिहार के पटना साइड में रहते हैं तो चंद्रोदय जो है वो सात बज के इक्यावन मिनट पर होगा, चांद आपको जल्दी देखने को मिल जाएगा। कोलकाता में सात बज के छियालीस मिनट, दिल्ली में आठ बज के पंद्रह मिनट, बनारस में आठ बजे तक, जयपुर में आठ बज के उन्नीस मिनट तक, जोधपुर में आठ बज के छब्बीस मिनट पर, उदयपुर राजस्थान में चंद्रोदय आठ बज के इकतालीस मिनट के आसपास निकलेगा। इसी प्रकार से देहरादून में भी आठ बजे तक चांद देखने को मिलेगा। हालांकि आप अगर मुंबई साइड में रहते हैं तो नौ बजे तक आपको चांद के दर्शन होंगे। तो ये चंद्रोदय का समय था, बिना चांद के अर्घ दिए, बिना चांद की पूजा किए व्रत का पारण नहीं होता है। इस वजह से चांद को दीजिए अर्घ, चांद की पूजा करिए, व्रत का पारण करिए, उसके बाद आपका ये व्रत पूरा होता है। करवा चौथ का व्रत एक नवंबर को रखा जाएगा, दिन बुधवार होगा। आपको हमने पूजा समय बता दिया है, इसी समय पूजा करिएगा। हालांकि अगर आप पूजा सामग्री के बारे में जानना चाहती हैं तो हमारा अगला वीडियो जरूर देखिएगा, इसमें सारी जानकारी दी गई है। मिलते हैं नए अपडेट में, धन्यवाद।